Good morning everyone, Gunjan Arora this side and I welcome you to today's video Daily Market News 28th of April. So uh, market में इस टाइम पे डिस्कस करते हैं हम कि किस तरह का डाटा बना हुआ है, क्या ओवरव्यू है हमारा मार्केट को लेकर के और किस तरह से आज Trading Plan किया जा सकता है, कौन सी स्ट्राइक प्राइस चूज़ करनी है, ग्लोबल मार्केट का क्या हाल है, इंडिया मार्केट में जो कल गवर्नर साहब आए थे उसकी, उसका क्या इफेक्ट आ सकता है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। सो, uh, अगर आप हमारे टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हुए हो, I request you कि आप टेलीग्राम पर जुड़ो। बहुत सारे लाइव अपडेट्स देता हूँ, बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस लाइव मार्केट में देता हूँ आपको। सो आप ज़रूर टेलीग्राम पर जुड़ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया मैंने, और trading as profession ऑफिशियल के नाम से चैनल है, आप ज़रूर से जुड़ जाइएगा। सो now बात करता हूँ ओवरव्यू की। तो ओवरव्यू भाई बहुत अच्छा बुलिश है, पहला नंबर। ओवरव्यू सुपर अच्छे से बुलिश होने का रीज़न दो तीन हैं। पहला नंबर तो जो हमारा इंडिया मार्केट के अंदर डाटा बना हुआ है that is also bullish. India market की डाटा की जो मैं बात कर रहा हूँ आपसे, किस तरह से कर रहा हूँ, nifty और bank nifty के अंदर डाटा बुलिश बन के तो गया ही है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लॉन्ग बिल्टअप होके गया है। अब लॉन्ग बिल्टअप होके जाने का मतलब ये होता है गाइस कि गैप अप तो पक्का है, गैप अप तो पक्का है, गैप अप तो हम होंगे ही होंगे, यानी गैप अप ओपन होने के साथ साथ अब नेक्स्ट जो मूव है वो प्रॉफिट बुकिंग की आनी चाहिए। अगर वो प्रॉफिट बुकिंग की मूव आ जाती है तो सबसे प्यारा तरीका वो होगा कि जब प्रॉफिट बुकिंग आए उसके बाद थोड़ा सा डिप आने के बाद हम फिर से बाइंग करें। मैं आपको Trading Plan के अंदर हमारा आज का पूरा प्लान समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है गाइस। तो ये एक ओवरव्यू हो गया। उसके बाद ग्लोबल मार्केट को आप चेक करेंगे तो ग्लोबल मार्केट में भी बहुत अच्छी मूव आई है, चाहे वो यूके हो, यूएस हो। आज IT का दिन होना चाहिए, IT sector के स्टॉक्स का आज दिन होना चाहिए। As per me, as per my analysis, IT sector के अंदर बहुत अच्छी मूव आनी चाहिए। मैंने आज से कुछ दिन पहले फार्मा के बारे में बताया था टेलीग्राम चैनल पर, तो फार्मा के अंदर भी बहुत प्यारी मूव आई है। आप कोई भी फार्मा का स्टॉक उठा करके देख लो, कोई भी फार्मा का स्टॉक आपके सामने इस टाइम पे, जैसे आप ये देखें औरो फार्मा, कोई भी स्टॉक उठा के देख लो, तो मैंने कहाँ यहाँ पे दिलवाए थे आपको ये five sixty six, five seventy six पे, या यहाँ पे दिलवाया था 554 पे। बहुत अच्छे से, अ, ग्रोथ मिली है फार्मा के स्टॉक पर। मेरे पास भी फार्मा के अंदर काफ़ी माल पड़ा हुआ है अभी, तो चाहे सिप्ला उठा, कोई भी स्टॉक उठा लो, सब के सब स्टॉक सुपर पास चल रहे हैं। नाउ, अ, अगर मैं बात करूं आपसे, अ, लेवल्स टू ट्रेड की। तो लेवल बनते हैं जी, बड़े प्यारे लेवल्स निकल के सामने आ रहे हैं। देखो सबसे प्यारा लेवल तो यही है कि हम कहीं अगर ओपन होते हैं इस एरिया में, ठीक है। अब ये एरिया क्या है, फोर्टी थ्री वन नाइन्टी के आसपास है ना, फोर्टी थ्री वन फिफ्टी से लेके वन नाइन्टी के आसपास कहीं अगर हम ओपन होते हैं, ये है bank nifty के अंदर। अगर हम कहीं नीचे आ जाए ना एक बार प्रॉफिट बुकिंग के लिए, और प्रॉफिट बुकिंग के लिए नीचे आके क्या मतलब forty three thousand fourteen, forty three thousand के आसपास का जो लेवल है ये टच कर जाते हैं, तो सबसे प्यारा तरीका होगा वो ऊपर जाने का। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर क्या होगा गाइस कि कंफ्यूजन से क्रिएट होती रहेगी। चलो खैर अगर वो नहीं भी होता तो Trading Plan क्या बनेगा मैं समझाऊंगा आपको। Forty three one ninety, forty three zero eighty six, forty three zero one four, ये सब इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। उसके ऊपर के लेवल की बताऊं आपको तो forty three two fifty eight, forty three three thirty four, ये सब इंपॉर्टेंट लेवल्स आपके लिए रहने वाले हैं। बियरिश ट्रेड के बारे में मैं आपको पिछले कितने दिन से मेरी वीडियो के अंदर आप चेक कर रहे होगे, मैं आपको एक ही बात बोल रहा हूं कि बियरिश ट्रेड बहुत सोच समझ के लेना चाहिए और छोटे छोटे स्कैल्प करने चाहिए। बुलिश ट्रेड के अंदर आप हैंड होल्ड भी कर लोगे तो कोई <coughs> प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। फिलहाल ऐसा चल रहा है, लेकिन हाँ ये कोई चेंज होते कोई देर नहीं लगती होती, एक डिप ऐसे अचानक से आ जाती है, पता भी नहीं लगता। सो बहुत ध्यान रख के चलना है इस टाइम पे हम जहाँ खड़े हैं। सो अब Trading Plan इसके बाद बताता हूँ आपको, ये लेवल बता दिए। अब nifty के लेवल बता देता हूँ आपको। nifty का चार्ट बड़ा प्यारा लग रहा है, बहुत प्यारा चार्ट लग रहा है nifty का, दिल को छू गया चार्ट, इतना प्यारा चार्ट है। लेवल की बात करूं अगर मैं आपसे तो ये एक जोन है, आप यहाँ पे सेम चार्ट पे ना ड्रॉ कीजिएगा सब समझ में आएगा। एटीन थाउजेंड के आसपास का एक ये जोन है और उसके बाद एक ये जोन है एटीन थाउजेंड सेवेंटी के आसपास का। ये दोनों जोन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं लेवल अगर प्रॉपर ही बता दूं ना आपको यहाँ पे, तो देखो ये है लेवल अठारह हज़ार सिक्सटी फाइव से लेके फिफ्टी तक का, यानी पंद्रह पॉइंट का ये जोन है। अब जोन का मतलब क्या होता है, यहाँ कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है। अब मेरे को ऐसा लगता है कि हम ओपन भी यहीं कहीं होंगे, गैप अप के साथ ना हम यहाँ कहीं ओपन होने चाहिए। अब Trading Plan क्या बनेगा मैं समझाता हूँ आपको। इंपॉर्टेंट लेवल आपको ये समझ में आ गया होगा, उसके ऊपर का इंपॉर्टेंट लेवल फिर ये वाला है जो यहाँ से ये एक हाई बना था, ये इंपॉर्टेंट जोन है, ठीक है। और एक नीचे ये सेवनटीन नाइन ट्वेंटी थ्री का इंपॉर्टेंट लेवल है। Trading Plan की बात कर लेते हैं कि Trading Plan क्या बनाना चाहिए। तो nifty से ही शुरुआत कर लेते हैं। भाई Trading Plan के अंदर ये हो सकता है, पहला फर्स्ट प्लान ये बन सकता है आपका कि अगर हम ओपन होते हैं इस एरिया में अठारह हज़ार पचास साठ के आसपास कहीं ओपन होते हैं, तो हम पहला प्लान अगर मार्केट नीचे आती है, यानी लॉन्ग बिल्टअप जो करके गए हैं वो लोग अगर अपना प्रॉफिट बुक करते हैं, ठीक है, तो मार्केट अगर नीचे आती है तो नीचे आने में अठारह हज़ार के आसपास यानी सत्रह नौ सौ नब्बे के आसपास का लेवल पहला सपोर्ट बनना चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा सत्रह नौ सौ तेईस के आसपास जहां हम आज क्लोज हुए थे, ठीक है, हम जहां क्लोज हुए थे। अगर यहां तक आकर के एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलती है तो डेफिनेटली हम यहाँ से सपोर्ट का एक ट्रेड करना चाहिए। ये एक पहला ट्रेड का प्लान होगा हमारा। और अगर ऐसा नहीं होता, हम ओपन होते हैं कहीं इस एरिया के आसपास, ठीक है, तो फिर एक ऊपर जाना चाहिए डायरेक्टली। अगर यहाँ ओपन होएंगे तो पहला नीचे आना चाहिए। अगर यहाँ कहीं ओपन होते हैं यानी अठारह हज़ार के नीचे नीचे ओपन होते हैं तो फिर यहाँ से ऊपर की पहली जर्नी आनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। दो Trading Plan हो गए। थर्ड में क्या हो सकता है, हम ओपन यहाँ हुए, नीचे नहीं आए और ऐसा धीरे धीरे रुक करके ना यहाँ से ब्रेकआउट कर गए, ये जोन का ब्रेकआउट कर गए, तो फिर ये आपका जोन अगला टारगेट हो सकता है। तो nifty में ये तीन प्लान तो हो गए बुलिश के। बियरिश कब ट्रेड कर सकते हैं भाई? बियरिश ट्रेड के अंदर अभी फिलहाल कोई प्लान सामने आ नहीं रहा, बट यस अगर मान लीजिए आपका ये लेवल टूट करके ये लेवल पे भी आया था ना, तो भी मैं तो बाइंग की तरफ ही सोचूंगा। इस लेवल के नीचे शायद मैं एक कोई बियरिश ट्रेड करने की तरफ प्लान करूं। ये एक डे ट्रेड की बात कर रहा हूं। आप स्कैल्प तो भाई बहुत सारे कर सकते हो, यहाँ से यहाँ तक का भी कर सकते हो, यहाँ से यहाँ तक का भी कर सकते हो, यहाँ से यहाँ तक का भी कर सकते हो, यहाँ से यहाँ तक का भी कर सकते हो। स्कैल्प आप बहुत सारे कर सकते हो। डाटा अगर रीड करना आता है आपको तो डाटा रीड करते करते स्कैल्प तो आप बेयरिश भी कर सकते हो, बुलिश भी कर सकते हो, दोनों तरीके कर सकते हो जी, ठीक है। ये था आपके लिए nifty का प्लान। bank nifty का Trading Plan आपको समझाता हूँ। अच्छा, जो भी मैं आपको ये Trading Plan बता रहा हूँ ना, इसको आप कॉपी पेन लेकर के बैठा करो या हैंड टू हैंड पॉज करके चार्ट पर मार्क किया करो। खाली वीडियो को सुन लेने से कोई बेनिफिट होगा नहीं। अच्छा, वीडियो को सुन लेते हो ना, या खाली देख, मतलब माइंड से मत सुनो, कान से सुनो भाई। खाली सुनने के लिए मत सुनो, कान लगाकर एकदम सुनो और अच्छे से चार्ट पर इसको मार्क करो, लेवल्स को लिखो, Trading Plan जैसे जैसे बता रहा हूँ, trading plan number one, trading plan number two, ये सब अच्छे से लिखो, नोट डाउन करो। उससे आपको बहुत अच्छे से लाइव मार्केट में हेल्प होगी। करके देखो एक दिन आप, तब समझ में आएगा। और अगर बेनिफिट हो रहा है पिछली वीडियोस से, यार लाइक के लिए मैं बार बार नहीं बोलूँगा आपको, आपको अच्छा लगे तो करो, ठीक है, it's okay, कोई इशू नहीं है। बट ना, बट आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगर नहीं किया हुआ, और कमेंट करके ना मुझे बताना ज़रूर कि कैसा आपको हम हेल्प कर पा रहे हैं, कैसा आपको मैं बेनिफिट दे पा रहा हूँ, और क्या और एक्सपेक्ट करते हो, क्या चीज़ें और चाहिए। स्टॉक्स के बारे में मैं बार बार पूछता हूँ आपसे, मैं स्टॉक भी शुरू कर सकता हूँ, अगर स्टॉक्स चाहिए तो मैं डेफिनेटली दूंगा, लेकिन अगर नहीं चाहिए तो इस वीडियो को और लंबा नहीं करेंगे अपने स्टॉक्स के लिए खाली, ठीक है गाइज। तो कमेंट करके ज़रूर बताया करो। और मैं आपको जैसे बताया था फर्स्ट ऑफ मई के बाद जो वीडियोज़ आएंगी उसके अंदर गिव अवे का भी मैं प्लान कर रहा हूँ, तो कमेंट करते रहिए, है ना, जुड़े रहिए, तो बहुत बेनिफिट होगा। अब बात करता हूँ प्लान की। हम यहाँ कहीं ओपन होते हैं तो सेम केस में भी बनेगा भाई। अगर मार्केट में हम पहला एक प्रॉफिट बुकिंग देख लें तो सबसे बढ़िया सिनेरियो, तो प्रॉफिट बुकिंग के लिए सबसे बढ़िया एरिया ये होगा यहाँ से वापस से ऊपर जाने के लिए, है ना। अगर ऐसा नहीं होता, ये Trading Plan नंबर वन हमारा सेट नहीं होता, हम यहीं ओपन होने के बाद, यहाँ पे ओपन होने के बाद या यहाँ कहीं, अच्छा अगर बाई चांस हम यहाँ ओपन होते हैं ना तो फिर पहला पहला ऊपर जाना चाहिए, अगर यहाँ ओपन होते हैं तो नीचे आना चाहिए। प्रॉफिट बुकिंग के हिसाब से कह रहा हूँ, बड़े प्लेयर के माइंडसेट के हिसाब से कह रहा हूँ, ठीक है। अगर यहाँ ओपन होके नीचे आते हैं तो ये तो बहुत ही सोने पे सुहागा एंट्री होगी, सबसे प्यारी एंट्री होगी, ठीक है। अब बात कर लूँ मैं आपसे, अगर यहाँ ओपन होके ऊपर निकल जाते हैं तो फिर एक ट्रेड फिर से बन सकता है, थोड़ा रिस्की होगा, मैं ब्रेकआउट को अवॉइड करता हूँ हमेशा, बट ठीक है, अगर ऐसा होता भी है तो यहाँ से फिर से एक ऊपर का ट्रेड ले सकते हो, ये भी प्लान बन सकता है। तो ये सब लेवल्स आप नोट डाउन कर लो, तो ये आपका सब प्लान होना चाहिए। स्कैल्प आप छोटे छोटे बेरिश भी कर सकते हो, बट मैं प्रेफर करूँगा कि बुलिश एंट्री लेने के लिए ट्राई करनी चाहिए अपने को, ठीक है, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में पूरा का पूरा ग्लोबल सेंटिमेंट इस टाइम पे बुलिश है। हमारी मार्केट का डाटा बहुत अच्छा बुलिश होके गया है। अगर आप अकेडमी स्टूडेंट हैं तो आप आ, समझ जाएंगे कि मैं क्या बात कर रहा हूँ, और अगर आप मेंटोरशिप स्टूडेंट हैं तो आप एक्सपर्ट ओपिनियन के बारे में जाके चेक करिए एक बार एक्सपर्ट ओपिनियन को, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा गाइस, ठीक है। सो ये था bank nifty का Trading Plan. ग्लोबल मार्केट मैंने आपको वैसे तो दिखाई दी है, बिटकॉइन भी दिखाना चाहूँगा आपको। बिटकॉइन के अंदर कल कैसे एक बड़ी सी फॉल आई और उसके बाद सारा का सारा मार्केट फिर से ऊपर स्पीड से निकल गया। अब भी ये ब्रेकआउट की कगार पे है, अगर ये इस लेवल को तोड़ जाता है तो मार्केट यहाँ से और ऊपर निकल जाएगी। फ्राइडे है, प्रीमियम इरोजन हो सकते हैं। अच्छा एक प्लान और बन सकता है गाइज, अगर प्रीमियम इरोजन होने हुए ना तो प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद थोड़ी वॉलेटिलिटी क्रिएट अगर करे, आपका एक बार या मैक्स दो बार स्टॉप लॉस हिट हो जाए ना, तो जिद मत करिएगा मार्केट के साथ में, निकल जाइएगा। फिर हो सकता है कि मार्केट में आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिले। वॉलेटिलिटी मतलब नीचे जाए, ब्रेक डाउन करने के बाद फिर से ऊपर आ जाएगा, ब्रेकआउट करने के बाद फिर से नीचे चला जाएगा, ऐसा भी हो सकता है प्लान। स्ट्राइक प्राइस कौन सी चूज करनी चाहिए नाउ, तो स्ट्राइक प्राइस के अंदर बात करता हूं आपसे। nifty के अंदर अगर बुलिश एंट्री बनानी है सत्रह हज़ार नौ सौ बहुत अच्छा रहेगा।
और अगर और मान लीजिए आप अठारह हज़ार में भी करते हैं एटीएम पर आकर के तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है लंबी चौड़ी, एटीन थाउजेंड पे भी आप ट्रेड कर सकते हैं बुलिश एंट्री के लिए। अगर बुलिश की बात ना करूं, बेरिश ट्रेड लेना पड़ता है अठारह हज़ार सौ में लेना, लेकिन मैं आपको प्रेफर नहीं करूंगा। एक बार फिर भी अगर स्कैल्प करते हो तो ठीक है, कर सकते हो आप स्कैल्प, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर नीचे यहाँ आके मौका मिलता है, यहाँ आके मौका मिलता है, तो चलो आज फ्राइडे है, सत्रह नौ सौ पचास में या सत्रह नौ सौ में भी ट्रेड कर सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। ठीक है गाइज, ये आपके लिए स्ट्राइक प्राइस थे। bank nifty के लिए आपको स्ट्राइक प्राइस देता हूँ। bank nifty में आपको अगर यहाँ कहीं लेते हो फोर्टी थ्री थाउजेंड ले सकते हो, ठीक है। आप उसके बाद अगर यहाँ कहीं लेते हो फोर्टी थ्री वन हंड्रेड में भी काम कर सकते हो। ये कॉल के लिए बता रहा हूँ। पुट के लिए आपको फोर्टी थ्री टू हंड्रेड के अंदर ही काम करना चाहिए, इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। पुट के अंदर आपको इससे नीचे नहीं जाना चाहिए अगर आप पुट में एंट्री करते हो तो। क्लियर हुआ गाइस? सो bank nifty हो गया, nifty हो गया, ग्लोबल मार्केट हो गया, लेवल्स हो गए, ओवरऑल सेंटिमेंट हो गया, टेलीग्राम आपको मैंने बता ही दिया है, ज़रूर जुड़ जाओ, बहुत बेनिफिट होगा। अच्छा, कल हमने Dhan के साथ एक बहुत अच्छा वेबिनार किया। Dhan प्लेटफॉर्म को मैं इस टाइम पे रिकमेंड कर रहा हूँ आप सब लोगों को। Guys believe me, awesome platform है, ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है। अगर आप जुड़े नहीं हुए हो ना तो प्लीज़ इसके अंदर जुड़ जाओ, Dhan के साथ जुड़ो ज़रूर। और इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। अकाउंट खुलवाओ Dhan के अंदर, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि थोड़े से दिनों के अंदर जैसे ही मेरा एक कुछ टारगेट है अकाउंट्स का इसके अंदर, उसके बाद मैं आपको स्पेशल बेनिफिट देने वाला हूँ, जहाँ पे मैं आपको स्विंग ट्रेडिंग के लिए और option trading के लिए एक अलग अलग दो ग्रुप बनाऊंगा। जो तो लोग होंगे जिन्होंने सिर्फ अकाउंट खुलवाया है उनको अलग ग्रुप में ऐड करूंगा, और जो लोग ट्रेड कर रहे हैं उनको एक ऐसे ग्रुप में ऐड करूंगा जहां पे इंट्राडे के ऑप्शंस के बारे में मैं आपको हेल्प करूंगा। It will be a very helpful group. Intraday के ऑप्शंस जो ट्रेड हम करते हैं, हमारे मेंटोरशिप के स्टूडेंट्स करते हैं, वो ये ट्रेड्स करेंगे। और गाइज मैं बता देना चाहता हूँ यहाँ पे एक चीज़ और, जो Dhan में आप अकाउंट खुलवाएंगे ना उसके अंदर वो हमें ब्रोकरेज ऑफर करते हैं पार्टनरशिप के साथ में। आपकी ब्रोकरेज तो लगनी लगनी है, उसके अंदर से कुछ हिस्सा वो हमें देते हैं, तो मैं उस हिस्से को स्कॉलरशिप में यूज़ करता हूँ हमारी एकेडमी में नीडफुल पीपल को पढ़ाई करवाने के लिए। और कुछ थोड़े से दिनों के अंदर हमारा एक नया पूरा प्रोग्राम लॉन्च होने वाला है, तो उस प्रोग्राम के अंदर मैं आप लोगों को स्कॉलरशिप भी ऑफर करूँगा। फॉर्म आएगा उसके लिए अलग से, प्योर नीडफुल के लिए खाली, मतलब ऐसा नहीं कि आप सक्षम हैं, कैपेबल हैं देने के लिए और फिर भी आप स्कॉलरशिप में अप्लाई कर रहे हैं, वो पॉसिबल नहीं होगा। पूरी चेकिंग होती है उस चीज़ की। तो वो भी हमारा काम है। सो, प्यार शो करो थोड़ा सा वीडियो के ऊपर, लाइक तो करो ही करो, बट कमेंट ज़रूर करके मेरे को बताओ कि कैसा आपको फील हो रहा है, कैसा आपको लग रहा है, क्या मेरा एफर्ट आपको बेनिफिट दे पा रहा है guys. So thank you very much, that's it for this video. बहुत बहुत शुक्रिया।